चलिए देखिए कुश्चन में क्या कहता है आपके सामने कुश्चन विज्वल होगा कुश्चन में कहता है आर लिमिटेड बॉर्ट अ मसीनरी 30,000 इन 1st अप्रेल 2018 यानि एक अप्रेल 14 2018 में इसने एक मसीनरी खरीदा और एक मसीनरी को M1 नाम दे रहे हैं कितने के खरीदा 30,000 रखा वन मोर मसीनरी परचेस ऑक्टूबर 2018 एक और मसीनरी खरीद लिया यहां लिख लेते हैं एक दस 2018 एक और मसीनरी खरीद लिया इसने और कितने का खरीदा that is M2 इसको नाम दे दिया और 20,000 का 20,000 का आगे कहता है on July 19 a new machinery also purchased ठीक है सर M3 खरीद लिया इसने कब July 2019 कितने का खरीद लिया तस अजार टोटल कितने machinery होगे सर तीन machinery होगे M1, M2 और M3 was added in existing machinery 1st January 2020 को one third of machinery which was installed on 2018 sold rupis थी था सर इसका मतलब क्या हुआ कहने का मतलब है एक जनवरी दो हजार बीस में क्या हुआ वो बताना चाह रहा है कहता है एक जनवरी दो हजार बीस में one third machinery was installed April 18 में तो सर अपरिल 18 की में बात कर रहा हूँ तो आप मुझे बताईए April 18 में कौन सी machinery है M1 है, M2 है या M3 है क्या बात कर रहा है कहता है कहता है जनवरी बीस में ऐसी घटना घटी कि एक बता तीन हिस्सा उस machinery का जो machinery April 18 में लिया गया था तो यानि ये first M1 की बात कर रहा है किस की बात कर रहा है M1 तो अगर M1 की बात कर रहा है तो very simple कि इस में से एक बता तीन हिस्सा बेच दिया गया तो जब कभी भी ऐसा कोई machinery होता है जिसका कुछ पार्ट बेचा जाता है तो हम क्या करने वाले है स्टार्टिंग से ही अलग करके चलेंगे जिससे उसके पार्ट पे प्रॉफिट ये लॉस easily calculate हो पाए हम स्टार्टिंग से अलग लेके चलेंगे तो sir 1 by 3rd अगर निकालें तो कितना आता है इसका 10,000 तो remaining जो बच गया वो हो गया 20,000 question में कहना था कि जो 1,3rd है उसको एक जनवरी 20 में 3,000 का बेच दिया गया यानि इसको हमने 1,1,2,000 20 में sold कर दिया कितने का 3,000 का इस वाले हिस्से को क्या इस वाले हिस्से को बेचा गया जवाब नहीं सर इस वाले हिस्से को नहीं बेचा गया चलिए आजाईए हमारे पास 3 मसीनरी हो गया show the machinery account in the books of the company the rate of depreciation 10% reducing balance method कौन सा method है सर WDV the accounting period 31 December each year तो reducing cost method से है ये चलिए हम depreciation लगाना start करते है 31 year हमारा क्या है क्या कहता है the accounting year period end कौन सा है सर December तो 31 12 ठीक है ना खरीदा कब गया है इसकी date खरीदने की ये है 31 12 2000 BC आएगा sorry 18 ही आएगा इस पर depreciation क्या लगेगा सर 9 महने का लगेगा 750 सर कैसे आया 9 मंत का क्योंकि April से लेके December तक count करोगे न April मई June July August September October November December पूरे 9 महने होगे तो 9 महने ऐसे calculate हुआ 10,000 into में 10 by 100 into में 9 by 12 that is 750 आगया आपका बच गे हमारे पास 90 to 5 50 remaining part पर भी डप लगेगा इस पर भी 9 मंत का लगेगा इस पर आएगा 1500 ये बच गे 18,500 जो date हमारे पास आचुका है date क्या है 1,1,2,0 कितने अच्छा ये आएगा 18,500 अरे पूराई हटा देते हैं खीक है उसके बाद फिर depreciation लग जाएगा 31,12 2019 पूरे साल का लगेगा और है एक्छुल में WDV तो 9,25 यहाँ पर क्या लगेगा 1,8,50 इस हिस्से को थोड़ा नीचे ले जाएगा माइनस कर देते हैं 9,25 9,25 8,3 2,5 1,6 6,5,0 अगें लेस डप्रीशेशन होगा कौनसी डेट पे 31,12,2020 अब देखो यह बेचा कब है हमने 1,1,2020 तो जो हमारे पास यह डेट निकल के आया साहाब 1,1,2020 तो आएगा और जो 1,1,2020 आगया तो इसको बोला गया बेचो कितने का बेच दो सर 31 बैंक से बेचना है तो बैंक से बेचेंगे कितने का 3,000 का यह लॉस हो गया कितना लॉस वा सर 5,3,2,5 पहले फर्स मसीमरी को देखिए और हमें अकाउंटिंग करनी कब तक है Books, Company, The Rate of Depreciation The Accounting, December Each Year हमारा जो लास्ट एक्टिविटी है उस साल को complete करना होता है कई बार हमें यह नहीं बताता कि अकाउंटिंग कब तक करना है तो हमें कब तक करना होता है जो हमारा लास्ट एक्टिविटी होता है सर यहां पर लास्ट एक्टिविटी क्या है 20 तो हमें 20 को बस complete करके छोड़ना है इस बात को याद रखना है ठीक है सर यह डेट जो था वो था एक एक दो हजार बीस तो इसको complete करना यानि यहां पे तो एक और depreciation लग जाएगा 31, 12, 2020 16, 65 10% सीधा सीधा WDV निकाला जा रहा है into 10% यहां गया 149 8, 5 ठीक है तो लोग पहले वाले machinery पे अगर किसी को doubt है जितने बच्चे live में है first machinery पे अगर doubt है तो आप मुझसे पूछिए हाँ जी first machinery पे doubt है तो मुझसे पूछिए M2 की बात कर ले अब Sir depreciation लगेगा 31, 12, 2018 Sir कितने महने होगे यहां से यहां तक 6 महिने 6 महिने का आजाएगा 10% के इसाब से एक हजार बचे 19,000 11, 2019 31, 12, 2000 क्या हैगा 31, 12, 2019 20 थोड़ी हैगा जन्वरी दिसंबर वाला है तो अब फिर से लग जाएगा इस पे कितने पूरे साल का 1900 17,100 यह डेट है 11, 2020 इसी साल को कम्प्लीट करना है 31, 12, 2020 153, 90 चलिए देखिए M3 भी करी देते हैं फिर आपको समय देंगे 31, 12, 2019 कितने मेहने सर छे मेहने 33,500 बचे कितने 9,500 11, 2020 इसके बाद 31, 12, 2020 9,50 कितने बच गए 8,5 मैंने वर्किंग नोट आपके सामने कर दिया है पहले आप वर्किंग नोट को ओके बोलेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे पहले देखिए अराब है वर्किंग नोट को ओके बोलेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे पहले देखिए फटा फटा कैसे आगे बया आगे पहले खेंगे नोट को आगे ने बढ़ेंगे अरे मौद को आगे बढ़ेंगेद आगे अरे, अरे, बढ़े आगे बताईए जैया पवन प्यूश किसी को भी दिक्कत है यहां तक में तो बताएं नहीं तो फिर आगे बढ़ने के बाद फिर दिक्कत हो जाती है नीन से जाग जाओ बढ़ें आगे अब करते हैं हम पोस्टिंग अब पोस्टिंग में देखिए का ध्यान देना है अपने पोस्टिंग में सबसे पहली मसीन्री हमारी 1418 में ध्यान से देना इसमें बहुत बच्चे गलत कर देते हैं टू बैंक अब हमने पहली मसीन्री को जो हमारा M1 था मैं यहां लिख रहा हूं ब्रैकेट में बस जो M1 था उसके दो हिस्से करें में हैं 10,000 और 20,000 तो हमें दो हिस्से यहां नहीं दिखाने हमें यहां दिखाना है 81,000 इसके बाद आगे देखा जाए 31,12,2018 तो by depreciation अब depreciation भी इस दोनों हिस्से पे है that is 750 एक इधर वाला हिस्सा और दूसरे वाले हिस्से पे 1500 तो हम एक साथ ही दिखा देंगे that is 22,50 M2 क्या हमने इस साल खरीदा है इस साल कोई और machinery खरीदा है या नहीं खरीदा है बताइए चलिए M2 एक दस दो हजार अठारा ये भी तो इसी साल आएगा न तो सर M2 भी इसी साल आएगा एक दस अठारा किस नाम से 2 बैंग M2 कितने का है सर 20,000 और इसके उपर भी depreciation लगना चाहिए फिर तो बिलकुल लगना चाहिए by depreciation और इस पे कितना लग रहा है हमारा एक हजार first year completed इसका बस calculation कर देते हैं total फिफ्टी थाउजन यहां भी फिफ्टी थाउजन by side में आ जाएगा by balance c d 31,12 depreciation निकालते हैं पचास अजार बाइस सो पचास एक हजार 46 सास्थो पचास dated है 11, 2019 और यहां पे आ जाएगा to balance bd 46 750 clear अब दूसरे साल आ गए है दूसरे साल हमारे पास एक यह डैप है एक यह डैप है किस पे machinery 1 पे 31,3 sorry 31,12 19 इसमें डेट काफी धियान देना होता है by depreciation सर कितने कितने हैं 925 और प्लस 1850 2775 इसके बाद दूसरे पे 31,12 19 by depreciation नंबर 62 पे 2 पे 1900 क्या 3 भी इसी साल खरीदा है 3 इस साल खरीदा है चेक करिए जुलाई 19 तो इसी साल खरीदा है सर तो एक साथ 19 में 2 बैंक 2 बैंक से कितने का खरीदा था 10,000 चलिए अब इसका totaling करते हैं इसका भी depreciation आएगा न तो 31 बारा को by depreciation number 3 पे तीसरे पे कितना लग रहा है 500 चलिए total कर लेते हैं 46750 प्लस 10,000 56 750 56 750 पाई बैलेंस CD माइनस 2775 माइनस 1900 माइनस 500 तो 51,051,057,05 यह आगया 31,12 ठीक है यह आगया 31,12 आगे देखते हैं सर्थ आगे क्या है फिर से इसका बैलेंस BD बना दिया जाए एक एक बीस तू बैलेंस तू बैलेंस BD सर्थ बैलेंस BD में क्या जाएगा 5,1 7,5,1 5,7,5 ठीक है अब डेप्रिशेशन लगना है लेकिन पहले यह वाला हिस्सा बिक जाना है तो इस वाले हिस्से को एक एक 20 को ही बेच दिया जाएगा पाई बैंक से साल के स्टार्टिंग में ही बेच दिया जाएगा सर्थ बाई बैंक से कितने का बेचा गया बेचा गया तीन हजार और ब्रैकेट में लिख देते हैं सेल इसके बाद एक एक 20 क्या करें अब जो लॉस हुआ हमारा वो दिखाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस सर इस पे लॉस हो गया कितने का हुआ 5325 अब हमारे पास डेप्रीशेशन लगना चालू होगा 31, 12, 20 में बाई डेप्रीशेशन नमबर 1 1665 फिर लगेगा हमारा 31, 12 को ही पाई डेप्रीशेशन नमबर 2 पे 62 पे कितना लगेगा 2 पे हमारा 1710 1710 फिर 31, 12 पाई डेप्रीशेशन नमबर किस पे लगेगा 3 पे 3 पे कितना लगेगा 950 तो आप देखेंगे थोड़ा थोड़ा ये यहां आने के बाद complicated हो गया है तो बस अब बस totaling का काम रह गया तीनों पे लगा दिया डेप्रीशेशन totaling करके minus 51575 51575 minus 3000 minus 2325 minus 1665 minus 1710 minus 950 तो यहां लिखना है हमें by balance balance cd date क्या है 31 12 मैंने उपर 13 लिख दिया 12 ठीक है तो यहां गया 38925 चेक कर लिजे आपके किताब में भी होगा 330 330 इसका 47 हमने यहां minus कर दिया नहीं ठीक है चलिए ठीक हो मस्तिक ठीक है तो यह हमारा answer final आ गया book के अंदर error है थोड़ा सा उस error को आप rectify कर लेगे ठीक है बताइए किसी बच्चे को कोई doubt एक पर फटा फट सा इसको नोटिंग करिए पहले दिखाओ नोटिंग करने आपको फटा फट आप आप इसके अंदर reprint कर दो इसके अंदर एक error हो गया है हमसे वो देख लेते हैं क्या error सर यहाँ पर depreciation ना यहाँ से यहाँ तक जो time है न तीन महिने है यह ध्यान दीजिए यहाँ पर मैं ठीक कर देता हूँ error यहाँ से यहाँ कितने महिने हैं तीन महिने हमने छे महिने मान लिये थे financial year के according तो तीन महिने का भाई साब कितना depreciation आएगा पान सो तो यह सारा गड़ बढ़ कोई बात नहीं उन्निस पान सो इसके बाद उन्निस पचास यह कितना आजाएगा कि 175 53 वर्गिंग नोट बहुत important part है इस बात का ध्यान रखना है तो यह वाला जो हिस्सा होगा that is 500 500 अगर इसमें एड़ कर दें 550,000 माइनिस 47,250 47,250 आप नोटिंग करते रहिए मैं करेक्शन कर देता हूँ 47,250 सर्या जाएगा हमारा 57,250 और या जाएगा 1950 depth 2 हटाना है 52,025 52025 52025 –1755 3000 प्रेपन पचेश 39,330 यही था आंसर 39,330 अब नोट कर लिजे इदर मैंने सारा करेक्ट कर दिया 19,330 मही रिपा करेक्ट करेक्ड़ धार 99,27,100 यही तृआ आंसर करेक्ट करेक्ष्ट ्दा प्राएगा 60,000-550 520 5202,650 झाल झाल